नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है भारत एवं विश्व का भूगोल। तो ये प्रैक्टिस सेट वन है आपका। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं जो आपके प्रीवियस एग्जाम में भी पूछा गया है, बार बार जो रिपीट किया जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर मंडी निरीक्षक या उप निरीक्षक 2021 की परीक्षा देना तो उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है वीडियो। एंड आप जो है ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी अगर तैयारी कर रहे होंगे तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो बिना देरी के शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो इस चैनल में नए होंगे सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो पहला क्वेश्चन है, लगातार कटाव से क्षेत्रफल में आ रही कमी के कारण कौन सा नदी द्वीप चर्चे में है? तो देखिए कौन सा नदी द्वीप चर्चे में है, तो ये माजुली द्वीप। कौन सा? माजुली द्वीप। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट देखते हैं, मानसून शब्द की जो व्युत्पत्ति है किस भाषा से हुई है? तो मानसून शब्द की जो व्युत्पत्ति है ये अरबी भाषा से हुई है। तो सही आंसर आ जाएगा आपका अरबी। नेक्स्ट देखते हैं, भूमंडल पर जब दिन और रात बराबर होते हैं तो क्या कहलाता है? तो ये विषुव कहलाता है। जब दिन और रात बराबर होते हैं तो उसे विषुव कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, मासिन राम विश्व में सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करता है, वह कौन से पहाड़ी में है? तो देखिए इस तरह से घुमा के क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं कभी-कभी। अपने आप में भी ये जगह को भी याद रखना है आपको, किसको? मासिन राम। तो मासिन राम एक ऐसा जगह है जहाँ विश्व में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त होता है, ये याद रखना है आपको मासिन राम को। और कौन से पहाड़ी में है? तो ये जो है खासी पहाड़ी में है। कहाँ है? खासी की पहाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कहाँ स्थित है? तो भारत में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील जम्मू कश्मीर में स्थित है, आप सभी जान रहे हैं कहाँ? जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट देखते हैं, नदियों को जोड़ने की योजना का नाम क्या है? तो नदियों को जो जोड़ने की योजना है उसे अमृत क्रांति कहते हैं। क्या कहते हैं? अमृत क्रांति। नेक्स्ट देखते हैं, धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है? तो देखिए किस नदी पर है धुआंधार जलप्रपात, किस नदी पर स्थित है? तो देखते हैं धुआंधार जो जलप्रपात है ये नर्मदा नदी पर स्थित है। कहाँ है? नर्मदा नदी पर। देखिए उज्जैन, क्या उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? तो क्षिप्रा के किनारे, क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है उज्जैन। कहाँ? क्षिप्रा। नेक्स्ट देखते हैं, नदियों के निक्षेपण वाले भाग को किस नाम से जाना जाता है? तो नदियों के जो निक्षेपण होता है, नदियाँ जो निक्षेपण करती हैं उसे भाबर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, शिपकिला दर्रा कहाँ स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस तरह से पूछे जाते हैं भूगोल में आपके। तो शिपकिला जो दर्रा है ये हिमाचल प्रदेश, कहाँ? हिमाचल।
नेक्स्ट देखते हैं, जब पृथ्वी सूर्य बिल्कुल करीब होती है, जब पृथ्वी सूर्य के बिल्कुल करीब होती है तो इस स्थिति को किस नाम से जानते हैं? तो देखिए भाई, पृथ्वी जब सूर्य के करीब होती है तो उसे उपसौर के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? उपसौर। नेक्स्ट देखते हैं, महाद्वीपीय जल विभाजक पर्वत कौन सा है? तो देखिए महाद्वीपीय जल विभाजक जो पर्वत है इसका नाम है रॉकी पर्वतमाला। कौन सा? रॉकी पर्वतमाला, ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व की छत किसे कहा जाता है? आप सभी जानते होंगे पामीर का पठार। किसे कहते हैं विश्व की छत? पामीर का पठार। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे क्या कहते हैं? तो आप सभी जानते हैं, एक बार ऑप्शन पढ़ लेंगे जरूर, स्थल मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? बी ऑप्शन सही है आपका, स्थल मंडल। कौन सा? स्थल मंडल। प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत किसने दिया? तो देखिए हैरी हैस तथा मैकेंजी ने दिया है प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी की किस गति के कारण ऋतुओं में परिवर्तन होता है? देखिए ये नया टाइप से क्वेश्चन इस तरह से पूछे जा सकते हैं, परिक्रमण के कारण। किसके कारण? परिक्रमण के कारण। नेक्स्ट देखते हैं, किस प्रकार की अपवाह प्रणाली के अंतर्गत दामोदर नदी प्रवाहित होती है? तो देखिए किस, ये क्या आ जाएगा आपका आयताकार। किसके कारण? किस प्रवाह, किस प्रकार की अपवाह प्रणाली के अंतर्गत? तो आयताकार अपवाह प्रणाली के अंतर्गत दामोदर नदी प्रवाहित होती है। नेक्स्ट देखते हैं, भूगोल का जनक किसे कहते हैं? तो देखिए ऑप्शन आपको देखना है, आप ऑप्शन के हिसाब से आंसर लेना है आपको हर क्वेश्चन में। हिकेटियस, किसे? हिकेटियस को भूगोल का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहते हैं? तो भूमध्य सागर का जो प्रकाश स्तंभ है स्ट्राम्बोली को, क्या? स्ट्राम्बोली को, ये जो है भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ के रूप में जाना जाता है। अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि इनमें से वलित पर्वत है क्या? इनमें से जो वलित पर्वत है, तो वलित पर्वत के उदाहरण कौन सा है? तो इनमें से जो वलित पर्वत है ये जो है क्या? हिमालय आपका। ये क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके प्रीवियस एग्जाम में, बिल्कुल ध्यान रखना है ऐसे क्वेश्चन को। नेक्स्ट देखते हैं, भारत से श्रीलंका को अलग करने वाली विभाजक रेखा को क्या कहते हैं? ये भी क्वेश्चन आपके पूछे गए, मन्नार की खाड़ी या पाक जलमडरूम कहते हैं, याद रखना है आपको 21 का। नेक्स्ट देखते हैं, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो अरब प्रायद्वीप सबसे बड़ा प्रायद्वीप है, ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट देखते हैं, मलाजखंड किसके लिए प्रसिद्ध है? वेरी इंपॉर्टेंट है, घुमाने के लिए बहुत सारे ऑप्शन दिए जाते हैं, इसका सही आंसर है तांबा। तांबा के लिए मलाजखंड प्रसिद्ध है। भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सा है? तो देखिए ये भी आपके क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन है, प्रीवियस एग्जाम में बार बार पूछा जाता है ऐसे क्वेश्चन को, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ध्यान रखना है आपको। तो भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला अरावली पर्वत है। कौन सा है? अरावली पर्वत, ये आपका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है, बरखान या बरचान ऐसे दिया रहता है, ये क्या है? तो देखिए घुमाने के लिए सोने का टीला, लोहे का टीला ऐसे दिया हुआ है, लेकिन ये बालू का टीला है, मतलब बालू का टीला बन जाता है एक अपरदन के माध्यम से, तो ये बरखान है, इसे बरखान या बरचान ऐसे दिया रहता है।
तो ये आपका सही आंसर है बालू का टीला। तो जो इस चैनल में नए हैं और वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर के ज़रूर आप वीडियो का लिंक देखें या इंड स्क्रीन से भी आप रीजनिंग वगैरह, गणित, मैथ्स का या ऑल सब्जेक्ट का पढ़ाई कर सकते हैं। Thank you.